कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
MLC चुनाव में बीजेपी की प्रचंड जीत, 36 में 33 सीट जीती सपा का सुपड़ा साफ। देवघर रोपवे हाईवे में सेना का रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म, देवदूतों ने बचाए 46 लोगों की जान। कोरोना के बढ़ते केस ने बढ़ाई केंद्र सरकार की चिंता, दिल्ली महाराष्ट्र समेत 5 राज्यों को लिखी चिट्ठी। केजरीवाल सरकार का ऐलान, वृद्धाश्रम में रहने वाले बुजुर्गों को भी तीर्थ यात्रा पर भेजेंगे। पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती भी नजरबंद, शोपियों में हिंदू परिवार के घर जाने की कर रही थी तैयारी। नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव, आप देख रहे हैं prime TV. आइए रुक करते हैं इस वक्त की कुछ खास खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के विधानसभा परिषद के चुनाव परिणामों में बीजेपी ने इतिहास रचते हुए 36 में 33 सीटों पर जीत हासिल की है। इस जबरदस्त जीत के साथ भारतीय जनता पार्टी ने इतिहास रच दिया है। इस चुनाव में उत्तर प्रदेश के प्रमुख विपक्षी दल समाजवादी पार्टी का तो सफाया हो गया है। भाजपा के अलावा 2 सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी जीते हैं, जबकि एक सीट पर राजा भैया की पार्टी जनसत्ता दल लोकतांत्रिक को जीत मिली है। वहीं तमाम जिलों से जश्न की तस्वीरें सामने आई हैं। यूपी विधान परिषद के स्थानीय प्राधिकार क्षेत्र की 36 सीटों के चुनाव में भाजपा ने 33 पर जीत दर्ज की है। वहीं आगरा से बीजेपी प्रत्याशी विजय शिवहरे ने सपा प्रत्याशी के दिलीप यादव को भारी मतों से हराया। बता दें कि बीजेपी प्रत्याशी शिवहरे को 3471 वोट मिले हैं, जबकि सपा प्रत्याशी दिलीप यादव को सिर्फ 205 वोट ही मिले हैं, जबकि निर्दलीय प्रत्याशी प्रवीण को 30 वोट मिले हैं।
3266 वोट से हमारी विजयी हुई है। इस जीत के पीछे यशस्वी देश के प्रधानमंत्री मोदी जी और यशस्वी मुख्यमंत्री योगी जी का बहुत बड़ा योगदान है। जन कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से पूरे देश में 2014 से 22 तक कहीं ना कहीं जो डेलीगेट्स का चुनाव था, प्रधान, बीडीसी, जिला पंचायत सदस्य, चेयरमैन, सभासद, मेयर, सभा पार्षद, विधायक, सांसद जो वोट करते हैं, उनके द्वारा जो काम किए गए उसका ये परिणाम है कि इस लोकल बॉडी MLC के अंदर हम जैसे कार्यकर्ताओं को, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को उन मतदाताओं ने हमको जिताया है।
तो वहीं गोरखपुर और महाराजगंज एमएलसी सीट से भाजपा प्रत्याशी सीपी चंद की भारी मतों से जीत हुई है। बता दें सीपी चंद को 4839 वोट मिले हैं, वहीं सपा के रजनीश यादव को 460 वोट मिले हैं। इसके अलावा 119 वोट रिजेक्ट हो गए हैं।
गोरखपुर से एमएलसी पद के उम्मीदवार प्रत्याशी सीपी चंद की विजय हुई है। भाजपा से प्रत्याशी थे। ऐसे में अब से कुछ ही देर बाद उनको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। जिलाधिकारी जो कि उनको सर्टिफिकेट देंगे। और ऐसे में बता दें सीपी चंद अंदर मौजूद हैं और बाहर आपको बता दें प्रत्याशी पूरी तरह से मौजूद हैं। ढोल ताशे के साथ हर्षोल्लास यहाँ पे है, अबीर से होली खेल रहे हैं। और आपको बता दें कि पूरी भारी सुरक्षा व्यवस्था है, यहाँ पुलिस के जवान हैं और सैनिक बल एसएसबी के जवान भी मौजूद हैं। सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह से चाक चौबंद है और इस समय हर्षोल्लास के साथ फूल माला, गाजा, बैंड बाजा सबके साथ यहाँ पे मौजूद प्रत्याशी हैं और उनको उम्मीद है कि जल्द से जल्द सर्टिफिकेट लेने के बाद भाजपा प्रत्याशी जो कि विजयी हुए हैं सीपी चंद, वो बाहर आए और उनके स्वागत करें, उनसे हर्षोल्लास के साथ स्वागत करें, उनके विजय में शरीक हों। गोरखपुर से prime tv के लिए हिमांशु श्रीवास्तव।
खबर गाजीपुर से है, जो एमएलसी चुनाव में बीजेपी के विशाल सिंह चंचल ने भारी मतों से जीत हासिल की है। बीजेपी प्रत्याशी विशाल सिंह चंचल ने 1790 मतों के अंतर से एमएलसी चुनाव में विजय हासिल की है। बीजेपी के विशाल सिंह चंचल लगातार दूसरी बार गाजीपुर के एमएलसी के पद पर निर्वाचित हुए हैं। वहीं जीत हासिल करने के बाद बीजेपी प्रत्याशी विशाल सिंह चंचल ने कहा है कि इस जीत का पूरा श्रेय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बीजेपी को समर्पित कार्यकर्ताओं को है।
जीत का श्रेय मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी को, भारतीय जनता पार्टी गाजीपुर के आदरणीय जिलाध्यक्ष जी को, प्रभारी जी को, सभी कार्यकर्ताओं को और सभी जनप्रतिनिधियों को जिन्होंने इतना प्यार सम्मान दिया। हमारे सभी प्रधान साथी, क्षेत्र पंचायत सभासद और जिला पंचायत सदस्य, मैं सभी को हृदय से धन्यवाद देता हूं कि ऐतिहासिक जीत हुई है और गाजीपुर में आज तक का सबसे बड़े मार्जिन से विजय हुई है।
उत्तर प्रदेश विधान परिषद चुनाव में भाजपा ने 36 में से 33 सीटें निकाली हैं और 3 निर्दलीय उम्मीदवारों ने जीत हासिल की। वहीं बीजेपी ने विधानसभा के बाद विधान परिषद में भी भारी मतों के अंतर से प्रचंड जीत हासिल की। आइए जानते हैं गोरखपुर से हमारे संवाददाता हिमांशु श्रीवास्तव की रिपोर्ट से।
उत्तर प्रदेश विधान परिषद के चुनाव के बाद आज उसकी मतगणना भी पूरी हो चुकी है। ऐसे में बताएं कि गोरखपुर से प्रत्याशी रहे सीपी चंद जो भाजपा से थे, वो अपने मुख्य प्रतिद्वंदी सपा के उम्मीदवार से 4000 के ज़्यादा वोटों से अंतराल से जीत चुके हैं। भाजपा की बात करें तो इस बार उत्तर प्रदेश विधान परिषद के चुनाव में भाजपा ने 36 में से 33 सीटें निकाली हैं, जबकि 3 सीट निर्दलीय उम्मीदवारों ने निकाला है, जबकि सपा ने खाता भी नहीं खोला। आपको बता दें गोरखपुर से मुख्य प्रतिद्वंदी सपा के सिर्फ 407 वोटों पे ही सिमट के रह गए और ऐसे में 93% बटा 7% का आंकड़ा रहा है। भाजपा ने ऐसी क्या गणित लगाई है, क्या योगी आदित्यनाथ के चेहरे पे लड़ा गया है, किस तरह की रणनीति थी कि पूरे की पूरी सीट पहली बार इतिहास दोहराया गया विधानसभा के बाद विधान परिषद के चुनाव में कि भाजपा बड़े अंतराल के साथ जीत रही है और जीत का अंतराल भी ज़्यादा है। और ऐसे में शासन प्रशासन ने सुरक्षा व्यवस्था को चाक चौबंद किया था। लेकिन आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद चुनाव के बाद पूरी तरह से इसे धत्ता बताते हुए गोरखपुर के प्रत्याशी शासन की आदेश की अवहेलना करते हुए अपने समर्थकों के साथ गणना कार्यालय से यानी स्ट्रांग रूम से भारी तादाद में जुलूस के साथ निकले और जिसमें जुलूस पे उत्तर प्रदेश में जुलूस को मनाही किया गया था कि किसी भी प्रत्याशी को जीते हुए प्रत्याशी को जो भी जीत रहा है वो कभी भी जुलूस नहीं निकालेगा, उसको जुलूस निकालने की इजाजत नहीं थी, शांति के साथ जाना था। ऐसे में आपको बता दें कि गोरखपुर से जुलूस के साथ निकाला गया, धत्ता बताएगा। और अब देखना यह है कि भाजपा की गणित क्या है, क्योंकि माना जाए तो विधानसभा हो या विधान परिषद, पूरी तरह से भाजपा अपनी सीट बनाई है। उसको किसी भी कार्य में, जैसे योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि विधानसभा में तो हम अपनी चीज़ों को रख लेते थे, लेकिन विधान परिषद में हम जब भी किसी प्रस्ताव को पास करने जाते थे तो वहाँ हमारी मेजॉरिटी नहीं थी। और इस बार विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही जगह योगी आदित्यनाथ और बीजेपी की माइनॉरिटी है। इसके साथ देखते हैं कि किस तरीके से वो आगे की रणनीति बनाते हैं और किस तरह से रूपरेखा तैयार करते हैं कि जितनी भी उनकी योजनाएं हो ज़मीन पर उतर सके, उन्हें पूरी किया सके, उन्हें पास कराया सके। गोरखपुर से हिमांशु श्रीवास्तव, prime TV.
Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अधिकतर सीटों पर जीत हासिल की है। हालांकि आजमगढ़ में भाजपा को हार का सामना करना पड़ा है। वहीं समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी की भी जमानत जब्त हो गई है। आजमगढ़ से निर्दलीय प्रत्याशी विक्रांत सिंह रिशु ने 2814 मतों से अंतर में बीजेपी से जीत हासिल की है। प्रत्याशी अरुण कांत को हराया है।
जनता का आशीर्वाद और प्यार है जो जनता के बीच में लगातार हम लोग 3 पीढ़ियों से कार्य कर रहे हैं, उसी की वजह से जनता ने आज और जनप्रतिनिधियों ने दोनों जनपदों के अपना आशीर्वाद के रूप में इतनी बड़ी ऐतिहासिक जीत दी है।
देखिए, अभी मतगणना हम लोगों की काउंटिंग पूरी हो गई है और अभी कंपाइलेशन चल रहा है। जो रुझान है, जो ट्रेंड है, जो कंपाइलेशन देखा है, उसमें निर्दलीय कैंडिडेट आगे हैं और वो काफ़ी ज़्यादा उनका मार्जिन भी है। तो फाइनली अभी औपचारिकताएं पूर्ण होने के बाद, इलेक्शन कमीशन से परमिशन आने के बाद रिजल्ट भी घोषित किया जाएगा और जो इसके फिगर्स है वो अभी आपको 10 मिनट के बाद जो फाइनल।
बस्ती सिद्धार्थनगर विधान परिषद चुनाव की मतगणना शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हो गई। बस्ती में स्थानीय निकाय के चुनाव से भाजपा प्रत्याशी सुभाष यदुवंश को जीत मिली है। उन्होंने सपा के संतोष यादव उर्फ सनी को 4294 मतों से पराजित किया है। वहीं मतगणना के दौरान जिला प्रशासन की तरफ से सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे ताकि मतगणना के दौरान किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो पाए। जीत हासिल करने के बाद बीजेपी प्रत्याशी सुभाष यदुवंश ने कहा कि यह जीत हमारे लोकप्रिय प्रधानमंत्री और प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जन कल्याणकारी नीतियों की वजह से बीजेपी को जीत हासिल हुई है।
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी के सरकार के जन कल्याणकारी नीतियों की जीत है। यह जीत हमारे संगठन के तीनों जिला अध्यक्ष, उनके नेतृत्व में संगठन के सभी कार्यकर्ता, हमारे तीनों सांसद, हमारे सभी विधायक और जिला पंचायत के अध्यक्ष और इसके अलावा जिला पंचायत के प्रतिनिधि और ग्राम प्रधान, बीडीसी, इन सब लोगों के साथ हमारे देवतुल्य कार्यकर्ताओं के जो उन्होंने मेहनत की पराकाष्ठा की थी, इन सब कारण से हम लोगों को यह विजय मिली है। इसलिए मैं दोनों हाथ जोड़कर।
MLC चुनाव में बीजेपी का दबदबा देखने को मिला है। जहां बलिया की बात की जाए तो बलिया में भाजपा के रविशंकर सिंह पप्पू ने सपा प्रत्याशी अरविंद गिरी को 1981 मतों के अंतर से हराकर जीत दर्ज की है। लगातार चौथी बार एमएलसी बनने पर रविशंकर सिंह पप्पू ने पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर और अपने पिता को याद करते हुए मतदाताओं को धन्यवाद दिया।
श्रेय हमारे मतदाताओं को है, श्रद्धेय चंद्रशेखर जी के आशीर्वाद का है और हमारे मतदाताओं को ढेर सारी शुभकामना। यह जीत श्रद्धेय चंद्रशेखर जी की आस्था की जीत है, जो मतदाताओं ने, बलिया की जनता ने उनके ऊपर आस्था और विश्वास रखा है, उनकी जीत।
खबर रामपुर से है, जहां चुनावी रंजिश को लेकर गोलियां चल गई। इस दौरान एक युवक की मौके पर मौत हो गई और एक युवक गोली लगने से घायल हो गया। आनन फानन में घायल को इलाज के लिए जिला अस्पताल ले जाया गया। बता दें, प्रधानी के चुनाव को लेकर पुरानी रंजिश के चलते फायरिंग की गई। संभल में बीजेपी के क्षेत्रीय उपाध्यक्ष राजेश सिंघल ने शफीकुर रहमान बर्क के बयान पर तीखा पलटवार किया है। बीजेपी नेता ने कहा है कि बाबा का बुलडोजर चालू हो गया, गुंडागर्दी करने वाले चाहे सपा नेता हो या कोई भी हो, बाबा का बुलडोजर चलता रहेगा। साथ ही कहा कि सपा वाले उल्टे सीधे बयान देते रहते हैं, कानून व्यवस्था को मानने वाला व्यक्ति यूपी में सुरक्षित है।
समाजवादी पार्टी के लोग हमेशा इस प्रकार के ही अनाप शनाप बयान देते रहते हैं। उत्तर प्रदेश की जनता ने ये सिद्ध कर दिया है 274 सीटें जिताकर कि उत्तर प्रदेश के अंदर वास्तव में यदि किसी ने अच्छा शासन दिया, अच्छा प्रशासन दिया है, सबका साथ, सबका विकास और सबके विश्वास के द्वारा काम किया है, तो ऐसे उत्तर प्रदेश के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी योगी जी के नेतृत्व में काम, सभी लोगों ने काम किया है। इसीलिए आज जो उल्टा सीधा जो बयान दे रहे हैं समाजवादी पार्टी के लोग, जो आरोप लगा रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर मुस्लिम जो है सुरक्षित नहीं है या मुसलमानों की हालत खस्ता है, ऐसा कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने सबका साथ और सबका विकास और सबका विश्वास।
खबर बदायूं से है, जहां स्कूल के प्रिंसिपल की लापरवाही की वजह से बच्चों की हाई स्कूल बोर्ड की परीक्षा छूट गई। जब परिजनों से इस संबंध में बात की तो उन्होंने बताया कि बच्चों ने होम साइंस की जगह गणित का विषय चुना था, लेकिन विषय सही नहीं चुनने के बाद भी प्रवेश पत्र में गणित विषय नहीं था, जिसकी सूचना कॉलेज प्रशासन को दी गई। जिसके बाद स्कूल के प्रिंसिपल ने हाथ से विषय को काट दिया और कहा कि जो विषय सही हो गया है आप लोग परीक्षा देने जा सकते हैं। लेकिन प्रवेश पत्र की डेट के हिसाब से जब होम साइंस का पेपर हुआ तो बच्चे उसमें अनुपस्थित रहे और गणित का पेपर जिस दिन था उसी दिन वो अपने परीक्षा केंद्र पर पहुंच गए, लेकिन चेकिंग के दौरान बच्चों को परीक्षा में शामिल नहीं होने दिया गया। खबर अलीगढ़ से है, जहां डिलीवरी के लिए आई प्रसूता की ऑपरेशन के दौरान मौत हो गई। 35 वर्षीय महिला का नाम लक्ष्मी था। मृतका के पति और परिजनों का कहना है कि डॉक्टर ने बिना किसी पूछताछ के और जरूरी जांच के ऑपरेशन से डिलीवरी करा दी, जिस कारण प्रसूता की मौत हो गई। वहीं परिजनों ने शव को अस्पताल परिसर में रखकर जमकर हंगामा काटा और आरोपी डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। परिजनों के मुताबिक डॉक्टर ने पैसे का लालच भी दिया था।
बच्चे का ऑपरेशन करवाने के लिए आए तो इनने बच्चादानी अपने आप निकाल ली बिना बताए।
बिना बताए। कल किया था 4 बजे।
4 बजे।
जब बच्चेदानी निकाली गई थी तो आपसे अनुमति नहीं ली गई थी? नहीं, साहब ने ये बोला है, हम वहाँ गए थे एप्लीकेशन लगाने के लिए, तो उन्होंने ये बोला था कि पहले हमसे आप आइए यहाँ पर, हमारे हमसे बात कीजिए और लेने देने का जो भी मामला है वो हमसे कीजिए, हम करते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं ये हमसे।
वहीं बस्ती जनपद की पुलिस इस समय अपराध व अपराधियों के विरुद्ध लगातार कार्रवाई कर रही है, जिससे अपराधियों में खौफ का माहौल बना हुआ है। वहीं आज इसी क्रम में थाना और पुलिस और स्वाट टीम की संयुक्त कार्रवाई के दौरान एक शातिर और इनामिया टप्पेबाज को सब्जी मंडी के पास से पुलिस मुठभेड़ में गिरफ्तार किया गया और अपराधी के पास से अवैध हथियार बरामद किया। बता दें, अपराधी पर थाना गौर पुलिस आवश्यक विविध कार्रवाई कर रही है।
थाना गौर की एक वृद्ध महिला से एक व्यक्ति ने चेन लूट की घटना कारित की थी। इस संबंध में बस्ती से पूर्व में जेल भेजे गए अपराधियों की फोटो जब उस महिला को दिखाई गई तो उसने चेन लूटने वाले अपराधी की पहचान सुरेंद्र जायसवाल थाना खजनी जनपद गोरखपुर के रूप में करी। इसको सुरेंद्र जायसवाल को पूर्व में जनपद बस्ती पुलिस के द्वारा जेल भेजा गया था। उसी क्रम में जब हमारी थाना गौर की और स्वाट की टीम सुरेंद्र जायसवाल की धरपकड़ में लगी हुई थी तो 11-12 अप्रैल की रात 1 बजे उसके साथ में पुलिस की मुठभेड़ हुई, जिसमें सुरेंद्र जायसवाल के पैर में गोली लगी, जिसका इलाज सदर अस्पताल बस्ती में चल रहा है, जहां वो खतरे से बाहर है। इस सुरेंद्र जायसवाल के ऊपर पूर्व में 14 मुकदमे अलग अलग जिलों में कुशीनगर, देवरिया, महाराजगंज, बस्ती और गोरखपुर से लिखे जा चुके हैं। अपराधी का अपराध करने का तरीका यह है कि ये इस जो वृद्ध महिलाएं हैं उनको टारगेट करता है, जिनके गले में चेन पड़ी होती है, और उनको ये झांसा देता है कि उनके परिवार के किसी लड़के ने इसको भेजा है और ये एक ज्वेलरी की शॉप में काम करता है, और वो उनसे संपर्क करके कहता है कि भैया ने भेजा है कि आप अपने जंजीर में लॉकेट लगवा लीजिए। फिर महिला से जंजीर लेकर के उनको पैदल पैदल दुकान पे आने के लिए बोलता है और अपना चेन छीन कर भाग जाता है। इसके संबंध में हम लोग ये कार्रवाई करने वाले हैं कि इसकी जमानत ना होने पाए और इसने जो भी अपराध करके संपत्ति अर्जित की है उसको कुर्क किया जा सके।
खबर चंदौली से है, जहां लल्लन उपाध्याय ने मीडिया से बात कर न्याय की गुहार लगाई है। पूर्व में ज्वाइंट मजिस्ट्रेट पीपी मीणा ने सरकारी तालाब पर अवैध कब्जा के मामले में ललन उपाध्याय पर 1,01,68,000 रुपए का लगाया था। वहीं ललन उपाध्याय ने कार्रवाई को ज्वाइंट मजिस्ट्रेट की साजिश बताया है और कहा कि पिछले 30 वर्ष से तालाब का मेरे नाम से है, लीगल पट्टा होने के बावजूद कार्रवाई की जा रही है। साथ ही आरोप लगाया कि ज्वाइंट मजिस्ट्रेट के इशारे पर पुलिस काम करती है।
समस्या है कि मेरा मत्स्य पालन का पट्टा है। कुछ दिनों से लोग विवाद करने लगे तो जाकर मैंने न्यायालय से स्टे ले लिया। वो स्टे आजकल चल रहा है मेरे पक्ष में। न्यायालय से बड़ी मछली निकाले और पानी भरने का आदेश प्राप्त हो गया। SDM चकिया या बेचारे बिना मतलब मेरे पीछे पड़े हुए हैं। मैंने इनसे उनके लिए वो लाया था एक आदेश हाई कोर्ट से, उस पर कई लोगों के मकान बने हैं। मैंने कहा कि श्रीमान जी इसको कब तक अतिक्रमण मुक्त करेंगे, कब तक ये किया जाएगा। विद्यालय, प्राइमरी विद्यालय की ज़मीन पर पूर्णतया मकान बना है, सबका कब्जा है। विद्यालय खाद के गड्ढे में बना है, शौचालय खाद के गड्ढे में बनवा दिया गया है। सब इस SDM महोदय की वजह से हो रहा है।
लालगंज रायबरेली वाराणसी में आयोजित होने वाली मंडलीय महिला बॉक्सिंग प्रतियोगिता के लिए रायबरेली की दो खिलाड़ियों का लखनऊ मंडल की टीम में चयन हुआ है। लखनऊ के केडी संघ बाबू स्टेडियम में आयोजित एक दिवसीय मंडल की टीम चयन प्रतियोगिता में रायबरेली की 3 महिला बॉक्सरों ने प्रतिभाग किया था, जिसमें सब जूनियर वर्ग में आर्शिका श्रीवास्तव, जूनियर में भूमि शर्मा तथा यूथ वर्ग में अनामिका यादव ने अपने अलग अलग भार में प्रतियोगिता किया था, जिसमें भूमि शर्मा और अनामिका यादव का चयन लखनऊ मंडल की टीम में हुआ। ये दोनों खिलाड़ी वाराणसी 16 से 17 अप्रैल तक आयोजित होने वाली मंडलीय महिला बॉक्सिंग प्रतियोगिता में प्रतिभाग करेंगी। खिलाड़ियों के चयन होने पर रायबरेली जिला एमेच्योर बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष मुजफ्फर आलम ने बधाई दी है। खबर संभल से है, जहां लाखों रुपए के सरकारी धन के बंदरबाट में 3 ग्राम पंचायत अधिकारियों के खिलाफ निलंबन की कार्रवाई की गई है, जिसके बाद तीनों सचिव और ग्राम प्रधानों से सरकारी धन की वसूली के निर्देश दिए गए हैं। वहीं डीपीआरओ ने बताया कि संभल जिले की जुवाई ब्लॉक में तैनात सचिव अध्यक्ष कुमार को भी निलंबित किया गया है। उन्होंने बताया कि ग्राम पंचायत हैदराबाद में पंचायत भवन के निर्माण सचिव अक्षय कुमार एवं ग्राम प्रधान ने धनराशि का आहरण किया है, जिसके चलते निलंबन की कार्रवाई की गई है। अब इनमें वसूली की जाएगी।
ग्राम पंचायत बिजपुरी विकासखंड पमासा में शौचालय निर्माण में अनियमितताएं पाए जाने पर ग्राम पंचायत सचिव थे वहां के कपिल कुमार और गौरव कुमार को निलंबित किया गया है तथा वहां के ग्राम प्रधान और सचिवों से वसूली के आदेश भी जिलाधिकारी महोदय द्वारा किए गए। इसके अतिरिक्त एक ग्राम पंचायत हैदराबाद है विकासखंड जूनाबाई में, वहां पे पंचायत भवन निर्माण में अनियमितताओं पर वहां के ग्राम पंचायत सचिव अक्षय कुमार, ग्राम प्रधान और वहां के अवर अभियंता जिन्होंने उसकी एमबी की थी, उनके विरुद्ध कार्रवाई करने के निर्देश जिलाधिकारी महोदय द्वारा किए गए।
खबर सिद्धार्थनगर से है, जहां के बिस्कोहर नगर पंचायत के तिराहे पर ऑटो पार्ट्स के दुकान में आग लग गई। आग लगने से दुकान में लाखों का सामान और नकदी जलकर खाक हो गया। बता दें, दुकानदार को पुलिस ने सूचना दी कि आपके दुकान में आग लग गई है। जब दुकानदार दुकान पर पहुंचा तो सारा सामान और 1 लाख रुपए जलकर राख हो चुका था।
कुमार विश्वकर्मा है, मैं बिस्कोहर तिराहा पर दुकान करता हूँ और कल रात लगभग 1 बजे हमारे घर दुकान पर जो है आग लग गया था, जिसे पुलिस द्वारा सूचना हमें मिला और मौके पर पुलिस और फायर ब्रिगेड का गाड़ी पहुंचा, जो कि मैं वहां पर मौजूद नहीं था और मैं अपने रिश्तेदार में गया था। लगभग मैं वहां से 3 बजे निकला और 7 बजे दुकान में पहुंचा, जब तक हमारी दुकान पूरा जल के राख हो गया था।
अब तक की खास खबरों में इतना ही। देश दुनिया की और ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।